पिछले एपिसोड में हाओ यू इवल्व होकर बाहर आ गया था लेकिन तभी तीनों किंग भी उस पर अटेक करने के लिए बहाँ पर आ गये थे जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओ चेन इस पाद से काफी परिस्तान हो गया होता है और कहना लगता है कि ये तो वही हैं जो कि हाओ यू को मार देना चाहते थे तब ही हम देखते हैं कि इन में से लेडी हाओ यू को देख काफी गुसा होने लगती है और कहना लगती है कि इसने तो अपने चोथे हैड को भी वल्व कर लिया इसके बाद वो बॉन ड्रेगन किंग से कहना लगती है कि तुम जल्दी से इ परना होगा जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर बोन ड्रेगन किंग भी इसके उपर अटेक कर देता है लेकिन यादे कब हाओ युने भी अपने पाउर का यूज करके इसके अटेक रूक लिया था तभी वो लेडी कहना लगती है कि इस पर मैं तुम्हें किसी भ करना लगता है कि यह तोसल में लेबल नाइन वाली प्रेसर है जिससे देख ऐसा लगता है कि अगर यह इसी तरह से चलता रहा तो फिर तो इस तरह से हम सभी यहाँ पर जरूर ही मारे जाएंगे तभी इससी भी हम देखते हैं कि तिसरा किंग भी अपने पाउर का यूज कर और क्रा करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गया था और कहना लगता है कि हमें जितना जल्दी हो सकेए इस प्रेसर को खतम करना होगा future दुसरे तरफ हम दखते हैं कि अब ये डेट सोल भी इनके उपर अटैक करने के लिए रेडी हो गए थे और फिर वेस अभी तुरंत इनके तरफ आने भी लगते हैं। तब इसे देख हाओचेन भी हाओउयू से अपने पाउर को यूज करने के लिए कहता है। जिसके बारा मैं सुनकर हाओयू भी तुरंत अपने पाउर का यूज करने लगा था और इस तरह से वो यहाँ के प्रेसर को तोड़ने के लिए कोसिस करने लगता है। वहीं उदर सिमा सियान भी अपने लाइट हैमर का यूज करके यहाँ के डेट सोल का सामना करने की कोसिस कर रहा था। लेकिन असल में वह यहाँ के लेबल नाइन वाले प्रेसर के वज़ज़ से अपने फूल पाउर का यूज नहीं कर पा रहा होता। और उसी बचा से वे डेट सोल इसके उपर भारी पढ़ने लगते हैं। पाद हम देखते हैं कि ऐसी बात सुनकर हाउयू भी इसके लिए रेडी हो जाता है। और वो यहाँ के प्रेसर वाले बारियर को तोड़ने के लिए अपने और भी ज़्यादा पाउर का यूज करने लगा था। और उसलिए वो बॉन रेगन किंग से कहाना लगती है कि तुम जल्दी से इसके बारे में कुछ करो। क्योंकि हम इस फारिन को इतने असानी से बचकर नहीं चाने दे सकते। लेकिन तभी हम देखता है कि हाउचन भी अपने टीम को लेकर यहाँ से निकलने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गया था। और उसने इसके लिए पीछे से टेलिपोटेसन केट को अपन कर दिया होता है। और कहना लगता है कि ओस्टन क्रिफिन मैं तुम्हें कभी भी नहीं चोड़ूंगी। लेकिन इसके बाद अगला सीन में हम देखता है कि हाउचन उसके सभी साथी वहाँ से टेलिपोटो कर वापस आ गये थे। जहाँ पर हम देखता है कि लिंसीन हाउयू के साथ में खेलने लगा था और कहना लगता है कि हाउयू तो इस पर इवोल वोकर और भी ज़्यादा बड़ा बन गया। लेकिन तभी हम देखता है कि हाउचन हाउयू के बारा में सोच कर काफी परसान था क्योंकि उसने इसके मेमरी में उसे बहुत ही बुरे तरीके से इंजड़ होते हुए देखा था और उसलिए वो कहना लगता है कि क्या साथ में यस चिस तुम्हारे पास इससे जुड़ी और फिर वे सब ये हाउचन और हाउयू को अकेले छोड़कर यहां से चले जाते हैं इसके बाद अगले सीन में हम देखता है कि वे दोनों एक साथ में अकेले होते हैं जहां पर कि वे एक दूसरे के साथ में बहुत ही अच्छा टाइम इस्पेंट कर रहे थे और फिर प्रेश करता है कि Siyaoulan अभी भी डरा हुआ है और इसलिए वो इनको खाने के लिए इनका सबसे फिवरेट राइफ हिस देता है जिसके बाद अदम देखते हैं कि बाखी तिनों अपने अपने पने हिस्से को जल्दी से खा गये थे लेकिन वहीं उदर Siyaoulan जैसे ही अपने हिस तब ही अच्छानक सेम देखते हैं कि वह ड़कार मरकर यहांके एक पेर के उपर राग लगा देता है लेकिन इसे देखते हैं इस यावलन तुरंत अपने वाटर का इजूज करके इसे बुझा देता है जिसके बाद हम देखते हैं कि हाउचेन इस पास से स्यावलन से काफ़ इंप्रेस हो गया था और कहना लगता है कि तुमने आशा करके सही किया इसके बाद हम देखते हैं कि इन सभी को यहां पर रुके हुए बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था और उसलिए वे सभी बहुत ही अराम से यहां पर सो रहे थे लेकिन वहीं उदर हम देखते हैं कि स यावलन अभी भी जगा हुआ था और तब इसी वक्त उसके सामने एक बटरफ्लाई आ जाती है जिसके बाद हम देखते हैं कि वो इसके साथ में खेलने के लिए इसके पीछे जाने लगा था तब ही होचनु से कहना लगता है कि मैंने तुम्हारे मेमरी को देखा है और वो सियावलन से कहता है कि अब तुम्हें किसी भी चीज़ के बारे में चिंता करने की जवरत नहीं है क्योंकि मेरे रहते हुए कोई भी तुम्हें कुछ नहीं कर पाएगा जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके ऐसी बास उनका सियावलन भी काफी मुशनल हो गया था अब इ इसके लिए हाई इंटेंसिटी बैटल में इंवाल होना जरूरी है इसलिए हमने अपने टीम को हैंसन लेबल डिमन हंटिंग करने का डिसाइड किया है ताकि इस तरह से हम और भी हाई लेबल के हंटिंग मिशन को स्टार्ट कर सकें लेकिन अब इसके बारा में सुनते ही मास करने के लिए जल्दिवाजी ना करो अब इतनी बात करने के बाद वह हाउचन से कहता है कि तुम्हें और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए और फिर उसके बाद तुम असस्वेंट के लिए मेरे पास में वापस आ सकते हो लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि हाउचन मास्र रहान से कहता है कि में तो इनका लीडर हूँ और इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप हमें आसा कर ने दीजिए लेकिन अलांस के हिस्ट्री में आस्तर कभी बैसा यंग और हैंसम डीमन हंटिंग गूरूप नहीं बना था तब इस पर हाउचे इन से कहता है कि अगर ऐसी बात है तो आप अमरे साथ में कोई बाजी क्यों नहीं लगा लेते इसके बाद वो इनसे कहता है कि आप अमरे टीम के असेस्मेंट के लिए अफ्रूबल दे दीजिए इसलिए अगर इसके दोरान इन में से कोई भी असेस्मेंट में फेल हो गया तब उसके बाद ना के ओल मेरी टीम को फेल माना जाएगा बलकि इसी के साथ हम अपने टीम के लेबल को डाउन ग्रेड कर देंगे जिसके बाद हम देखते हैं कि यह ऐसी बास सुनते ही मास्टर हंट भी इससे काफी इंप्रेस हो गए थे और फिर वे हाउचन से कहना लगते हैं कि तुम तो डीमन हंटिंग ग्रूप के साथ में बहुत ही एक्सिलेंट लीडर हो जिसके बाद जासे मुझे पता है कि तुम इससे बहुत ही असानी से पास कर लोगे क्योंकि इसके अंदर सभी एक्सामिने लेबल से बन वाले होंगे और उसके लावा इस फार हम तुम्हारे विक्नेस को टारगेट करने के लिए कोसिस करेंगे लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाउचन के टीम को इसके बारे में कोई भी चिंता नहीं होती और अब हाउचन भी इनकी यहाँ बात मालने के लिए रेडी हो गया था इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि वेंग युआने के एक्जामनेर के साथ में भाइट कर रही होती है जहाँ पर कि वो इसके टेक को बहुत ही आसानी से रोक रहा था और उसलिए वेंग युआन इसके साथ में यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रही थी अभी वो वेंग युआन से कहना लगता है कि तुम्हारे पास में टाइगर के जैसी ताकत है इसके अलावा तुम तो रैबिट के जैसे मूब करती हो इसलिए सच में तुम्हारे पास में भी सीनिय रिंगा कुवां के जैसे वैल्यू है लेकिन फिर वो कहना लगता है कि तुम्हारी फिस्ट अभी भी बहुत यंग है इसलिए अगर तुम अपने पूरे ताकत का भी यूज करके अटेक करो गई तो कुछ नहीं होगा जिसके बाद हम देखते हैं कि यसी बास सुनकर वेंग्यूण भी फाइट के लिए सिरियस हो गई थी और अब वो इसके उपर अटेक करने के लिए अपने जैंट सील का यूज करने लगती है लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो इसके अटेक से खुद को बहुत ही असानी से बचा रहा था और फिर वो कहना लगता है कि हमने यहाँ पर आने से पहले तुम्हारे इंफर्मेशन के बारे में बहुत ही अच्छे से इन्वेस्टिकेशन किया है इसलिए मुझे पता है कि तुम्हारे जैंट सील असल में बहुत ज़्यादा पाउरफुल है लेकिन असल में फिर भी यह बहुत ज़्यादा बल्की है तभी अचानक से हम देखते हैं कि वो वेंग्यूआन के सामने से गाइब हो जाता है और अब इस तरह से वो अपने स्वाड का यूज करके इसके उपर अटेक करने के लिए आ गया था लेकिन तभी हम देखते हैं कि वेंग्यूआन भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गई थी और उसलिए वो अपने जैंट सील का यूज करके इसके अटेक को रुकने लगती है वहीं उदर सीमा सीयान भी अपने लाइट हैमर का यूज करके एक सीनियर के उपर अटेक करने के लिए जाता है लेकिन हम देखते हैं कि उस सीनियर ने इसके अटेक को बहुत ही असानी से रोक लिया था जिससे देखते हैं सीमा सियान हैरान होते हुए कहता है कि ये क्या हो गया जिस पर वो सीनियर उससे कहना लगता है कि तुम इस बात से इतने हैरान क्यों हो गया और किया तुम्हें ऐसा लगता है कि एक हिलर तुम्हारे अटेक को नहीं रोप आएगा अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो सीनियर इसका सामना करने के लिए पुरी तरह से रेडी हो गया था लेकिन तब हम देखते हैं कि सीनियर ने अपने होली लाइट वेले बैरियर का यूज करके इसका अटेक को बहुत ही असानी से रोग दिया था जिसे देखते हैं सीमा सियान पुरी तरह से हैरान हो जाता है तब इस पर वो सीनियर उससे कहाना लगता है कि अब तुम इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाओगी क्योंकि मेरे उपर जो भी अटेक करने की कुछिस करेगा वो इसके पाउर को बांस बैक कर देगा लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि सिमा सियान इसके सामने हार मानने के लिए रेडी नहीं होता और अब इस तरह से वो फिर से इसका सामना करने के लिए पुरी तरह से रेडी हो गया था वहीं दुसरी तरफ हम देखते हैं कि चेन ने अपने लिविंग गेट का यूज किया था और इसके अंदर से इस पार भी वही सी बाहर आया होता है तब इससे देख उसके सामने वाला सिनियर करना लगता है कि अब तो तुम इसके मदद से मेरा कुछ भी नहीं कर पाओगी पूरे मैजिक पैलेस में सबसे काबिल इनसान हो लेकिन असल में इस सीच को दूसरे के मेड़ी सिन से उसकी का इलास करना बोला जाता है इसके बाद वो इसका मजाग उड़ाते हैं वे कहता है कि साइद अब इसके लिए तुम्हें कल आना चाहिए क्योंकि मेरी वाइफ मेरे लिए खाना बना कर घर पर मेरा वेट कर रही है इसके बाद वो उससे कहता है कि अब मैं तुम्हें इसके लिए केवल एक मिनिट का टाइम दूँगा और उसलिए अगर तुम केवल इतने टाइम में मुझे नौक आउट नहीं कर पाए तो तुम इसमें हार जाओगे जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारा में सुनकर लिंस इन भी इसके लिए रेडी हो गया था और फिर वो कहना लगता है कि आखिरका तुमने मुझे इससे यूज करने के लिए मजबूर कर दिया तो क्या आपको लगता है कि वे सभी इस असेस्मेंट को पास कर पाएंगे इसके बारे में आप कोमेंट करके जरूर बताना लेकिन हम इसका अगला पाट भी बहुत ही जल्द अफ्लोट हो जाएगा इसलिए इस वीडियो को लाइक करके इस पर एक व्यारस कोमेंट जरूर क आर देना